Hello friends, the Aryavart institute के यूट्यूब चैनल पे आप सबका स्वागत है। आज की वीडियो में हम class 10th का चैप्टर Electricity पढ़ेंगे और साथ ही इसमें इन टेक्स्ट क्वेश्चन भी करेंगे जो जो बीच में आएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो Electricity क्या है? It is the motion of charge in a conductor और कंडक्टिंग ऑब्जेक्ट। ऐसा कोई भी ऑब्जेक्ट जो Electricity को कंडक्ट करता हो जिस, या जिसमें से करंट पास हो सकता हो, उन सब में जो मोशन होता है चार्ज का उसे Electricity बोलते हैं, यानी transfer of electron. Electric circuit वो पाथ होता है, किसी भी चीज़ को जाने के लिए एक रास्ता चाहिए होता है, तो Electricity को फ्लो होने के लिए जिस पाथ की ज़रूरत होती है उसे इलेक्ट्रिक सर्किट बोलते हैं। ये क्या होता है? कंटिन्यूअस होता है और क्लोज्ड होता है। कंटिन्यूस और क्लोज का मतलब क्या है? ये कहीं से भी ब्रेक नहीं होगा, टूटा हुआ नहीं होगा। अगर ऐसा होता है तो करंट आगे नहीं जा पाएगा। इसमें क्या होता है, हमारी एक की होती है, एक बैटरी होती है और एक एमीटर लगाते हैं और वोल्ट मीटर लगाते हैं पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करने के लिए। अगर की ऐसे है तो इसका मतलब की ओपन है और ऐसे है इसका मतलब क्लोज्ड है। इलेक्ट्रिक करंट क्या है? Amount of charge flowing through per unit time. एक यूनिट टाइम मतलब एक सेकंड में जितना चार्ज फ्लो होता है उसे हम इलेक्ट्रिक करंट बोलते हैं, यानी rate of flow of electric charge. इसकी जो डायरेक्शन होती है वो इलेक्ट्रॉन के ट्रांस फ्लो की अपोजिट होती है। इलेक्ट्रिक करंट को आई से डिनोट करते हैं और इसका फॉर्मूला होता है electric charge by time. Charge को लिखते हैं हम क्यू से और टाइम को लिखते हैं टी से। इसकी एसआई यूनिट एम्पियर होती है, यानी इलेक्ट्रिक चार्ज की एसआई यूनिट होगी कूलॉम और टाइम की होगी सेकंड, तो कूलॉम अपॉन सेकंड होता है एम्पियर। अब जो स्मॉल करंट होता है उसे हम मिली एम्पियर बोलते हैं और लार्ज करंट को माइक्रो एम्पियर। एक कूलॉम के अंदर हमारे six into ten raise to power eight number of electrons होते हैं। अब इसमें बोलता है कि एसआई यूनिट को डिफाइन कीजिए इलेक्ट्रिक करंट की, तो एसआई यूनिट क्या होती है? एम्पियर। तो वन एम्पियर को डिफाइन करेंगे तो one ampere is the current when one coulomb of charge flows per second. एक सेकंड में जब एक एम्पियर चार्ज किसी कंडक्टर में फ्लो हो तो उसे हम वन एम्पियर बोलते हैं। तो इलेक्ट्रिक करंट को मेजर करने के लिए दो चीजें होती है, एक गैल्वेनोमीटर होता है, एक एमीटर। एमीटर जो होता है वो हमें करंट का अमाउंट बताता है कि सर्किट के अंदर कितना करंट है, और गैल्वेनोमीटर हमें ये बताता है कि सर्किट के अंदर करंट है या नहीं, यानी करंट को डिटेक्ट करता है।
तो इससे जुड़े कुछ क्वेश्चन है, उन्हें करते हैं। A current of 0.5 ampere, यानी हमें आई की वैल्यू दे दी 0.5 एम्पियर, और जो इलेक्ट्रिक, हाँ, इसमें करंट फ्लो होता है 10 सेकंड के लिए, 10 मिनट के लिए। तो 10 मिनट को सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो ये आ जाएगा 600 सेकंड। और हमसे पूछा क्या है, इलेक्ट्रिक चार्ज। तो इलेक्ट्रिक चार्ज अगर निकालना चाहते हैं तो हमारा आई का फॉर्मूला होता था क्यू बाई टी, यानी चार्ज बाई टाइम। अब हमें चार्ज निकालना है तो टी उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी आई इंटू टी हो जाएगा, और ये हमारा आ जाएगा Q equal to current था 0.5 और सेकंड आई 600, यानी 600 का आधा हो जाएगा 300 कूलॉम हो जाएगा चार्ज। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये इन टेक्स्ट क्वेश्चन है पेज नंबर 200 के। इसमें पहला क्वेश्चन है what does an electric circuit mean. अभी अभी हमने पढ़ा इलेक्ट्रिक सर्किट वो क्लोज्ड पाथ होता है, क्लोज्ड और कंटिन्यूस, जिसमें से Electricity पास होती है। Define unit of electric current. Electric current की यूनिट यानी 1 एम्पियर को डिफाइन करना है। तो 1 ampere is the current when 1 coulomb of charge passes through a circuit in 1 second. एक सेकेंड में जब चार्ज एक कूलॉम का चार्ज पास होगा तो 1 एम्पियर करंट बनेगा। थर्ड क्वेश्चन है calculate the number of electron constituting 1 coulomb of charge, कि एक कूलॉम में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं हमें वो बताना है। तो हमारा जो एक इलेक्ट्रॉन होता है उस पे चार्ज होता है 1.6 into ten raise to the power minus nineteen coulomb. तो यहाँ से 1 कूलॉम की वैल्यू निकाल देंगे तो उसमें हमें इलेक्ट्रॉन का पता लग जाएगा। तो ये 1.6 into ten raise to power minus nineteen इधर डिवाइड में आ जाएगा, तो इस जीरो को हटाएँगे ऊपर चला जाएगा, टू फाइव ज़ा टेन, टू एट ज़ा सिक्सटीन। अब यहाँ से एक जीरो को हम ऊपर भेज देंगे तो ये हो जाएगा fifty by eight, fifty by eight, fifty by eight. तो फिफ्टी बाई एट को सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा six point two five into, ये टेन रेज टू की पावर माइनस नाइनटी में से एक कम हो गई थी तो माइनस एटीन, और ऊपर जाएगा तो प्लस का एटीन। तो इसका आंसर आ जाएगा six point two five into ten raise to power eighteen number of electron होंगे 1 कूलॉम में। तो नेक्स्ट है हमारा Electric potential and potential difference. तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है? ये इलेक्ट्रिक प्रेशर होता है। जब चार्ज किसी कंडक्टर के एक एंड से दूसरे एंड तक जाने की कोशिश करता है तो कहीं पे क्या होता है, चार्ज इजीली पास हो जाता है और कुछ जगह पे चार्ज धीरे पास होता है रेजिस्टेंस की वजह से। तो उसकी वजह से इलेक्ट्रिक प्रेशर जनरेट होता है और उस प्रेशर को हम बैटरी से मापते हैं और उसे ही बोलते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा? अब हर जगह पे इलेक्ट्रिक प्रेशर अलग-अलग है, चार्ज के मोशन की वजह से कहीं पे इजीली पास हो गया, कहीं पे थोड़ी डिफिकल्टी से हुआ, तो उसका जो डिफरेंस है वही हमारा पोटेंशियल डिफरेंस है। तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या है? Difference between amount of electric potential between two points in an electric circuit is called potential difference. इसे निकालते कैसे हैं? It is the work done require for moving a charge from one end to another end of conductor. तो इसे निकालने के लिए क्या करते हैं? Work done by charge. Work done को चार्ज से डिवाइड करते हैं, इसे वी से डिनोट करते हैं और इसे मेजर करने के लिए हम वोल्ट मीटर का यूज करते हैं। इसकी एसआई यूनिट होगी वोल्ट, जूल बाय कुलोम से बनती है ये। तो वन वोल्ट क्या होगा? One volt is the amount of potential difference in a conductor when one joule of work is done to move a charge of one coulomb from one end to another end. जब हमें एक जूल का वर्क करना पड़े एक कुलोम चार्ज को एक एंड से दूसरे एंड तक भेजना, ये वर्क भी हो सकता है या फिर एनर्जी भी बोल सकते हैं इसे। तो वर्क और एनर्जी दोनों सेम चीज़ है। तो एक जूल ज-, एक जूल का जो वर्क डन करे जब एक, एक कुलोम का चार्ज एक एंड से दूसरे एंड तक जाने तक, तो जब जो पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होगा वो वन वोल्ट होगा। तो यहाँ तक के जो, अ, क्वेश्चन है उन्हें कर लेते हैं। Name a device that helps to maintain a potential difference across a conductor. अगर आपसे पूछे कि पोटेंशियल डिफरेंस को मेंटेन करने के लिए डिवाइस, तो उसका आंसर होगा बैटरी। अगर मेजर करने के लिए डिवाइस पूछे तो उसका आंसर होगा volt meter. What is meant by saying that potential difference between two ends is one volt, तो इसका आंसर यही हो जाएगा हमारा। How much energy is given to each coulomb of charge passing through a six volt battery. आपसे पूछ रहा है कि कितनी एनर्जी जनरेट होगी जब एक कुलोम चार्ज पास होगा एक वोल्ट बै-, सिक्स वोल्ट बैटरी से। तो इसमें एनर्जी पूछ रहा है यानी वर्क डन ही पूछ रहा है। तो हमारी वी की वैल्यू होती थी work done by charge तो यहाँ से हमें चार्ज दे रखा है वन कूलम और पोटेंशियल डिफरेंस दे रखा है सिक्स वोल्ट, तो वी की वैल्यू तो आ जाएगी सिक्स और वर्क डन यानी एनर्जी हमसे पूछी है और ये दे दिया वन, तो वर्क डन हो जाएगा वन इंटू सिक्स यानी सिक्स जूल। तो आज की वीडियो में हमने इलेक्ट्रिक करंट पढ़ा, इलेक्ट्रिक सर्किट पढ़ा, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल पढ़ा, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस पढ़ा और इनसे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन इन टेक्स्ट बुक में है वो सब करें। आज की वीडियो में इतना ही था। इससे आगे का चैप्टर हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। यहाँ तक की वीडियो को ध्यान से देखें और क्वेश्चंस को ट्राई करें और अगर कोई डाउट आता है तो कमेंट बॉक्स में मेंशन करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, thanks for watching.